प्रयाग्राज का कुम्ग, क्या है कुम्भ की खासियन? कुम्भिया अर्द कुम्ग, देखिये मेरे साथ ये विशेश प्रोग्राम नमस्कार मैं उस रिश्टी और आप देख रहे हैं एक खास मुलाकाता, चुम्भात करते हैं कुम्भ की 2019 के शिर्वात अर्द कुम्भ से होने वाली है, 14 जन्मडी से अर्द कुम्भ का शुभारम हो जाएगा और इसके शिरू होने के साथ साथ देश विदेश से श्रधालू प्रयाग जाएगे तो चलिए आपको बताते हैं किन किन जुदों पर इसका योजन होता है और कुम्भ और अर्द कुम्भ कब लगता है और क्या है इसके पीछे की मानेता शास्त्रों के अनुसार चार विशेस स्थान है जनस्तानों पर कुम्भ मेले का योजन होता है नासिक में गोदावरी नदी के तटपर उजैन में शिप्रा नदी के तटपर हरिद्वार और प्रयाग में गंगा नदी के तटपर सबसे बड़ा मेला कुम्भ 12 वर्षों के अंतराल में लगता है और 6 वर्षों के अंतराल में अर्ध कुम्भ के नाम से मेले का योजन होता है वर्ष 2019 में अयोजित होने वाले प्रयाग में अर्ध कुम्भ मेले का योजन होने वाला है इसके बाद साल 2022 में हरिद्वार में कुम्भ मेला और साल 2025 में फिर से इलहबाद में कुम्भ का आयोजन होगा और साल 2027 में नासिक में कुम्भ मेला लगीगा कुम्भ मेले का आयोजन वैसे तो हजारों साल पहले से हो रहा है लेकिन मेले का प्रथम लिखित प्रमाड महान बौध तिर्थ यात्री भेंसांग के लेक से मिलता है जिसमें छटवी शताब्दी में समराथ हर्ष वर्धन के शासन में होने वाले कुम्ब का प्रसंग वर्ष का वर्ण किया गया है नासिक उज्जैन, हरिद्वार और प्रयाग इंजगेव पर हर तीन साल के अंतुरा में कुम्ब का आयुजन होता है इसलिए किसी एक अस्थान पर पृतेक 12 वर्ष बाद ही कुम्ब का आयुजन होता है तो यह कुम्ब की बात अब करते हैं क्या है अर्ध कुम्ब अर्ध कुम्ब क्या है अर्ध का अर्ध है आधा हरिद्वार और प्रियाग में दो कुम्ब पर्वों के बीच से साल के अंतराल में अर्ध कुम्ब का आयूजन होता है पौराडिक ग्रंधों में भी कुम्ब एमम अर्ध कुम्ब के आयूजन को लेकर जोतिशिय विश्वले सर्ड उपलब्ध हैं कुम्ब पर्वों हर तीन साल के अंतराल पर हरिद्वार से शिरू होता है हरिद्वार के बात प्रयाग नसिक और उज्जन में मनाय जाता है सिंघर्ष्त का सम्मंद सिंह राशी से है सिंह राशी में बृष्पती एममेश राशी में सुड़े का प्रिवेश होने पर उज्जन में कुम्ब लगता है इसके अलावा सिंगराशी में ब्रिस्पती के प्रवेश होने पर कुम्ब पर्व का आयूजन गुदावरी के तट पर नासिक में होता है इसे महा कुम्ब भी कहते हैं क्योंकि यह योग 12 साल में बनता है कुम्ब पर्व और ग्रह उकस्ताई होका तो आपको यह पता लगी गया होगा कि कुम्ब चार कीश हस अस्तानों पर लगता है हरीदवार प्रयाग नासिक और रुजे अब आपको बता दें इन चार अस्तानों के पीछे कुम्ब लगने का क्या आर्थ है कुम्भ पर्व और ग्रहो का संयो हरिद्वा, हरिद्वार का संबंध मेश रासी से है कुम्भ राशी में ब्रिश्पती का प्रवेश होने पर मेश रासी में सूरी का प्रवेश होने पर कुम्भ का पर्व हरिद्वार में आयोजित किया जाता है हरिद्वार और प्रयाग में दो कुम्ब परवों के बीच छे वर्ष के अंतराल में अर्ध कुम्ब का भी आयोजिन होता है प्रयाग कुम्ब का विशेस महतव इसलिए है क्योंकि यह 12 वर्षों के बाद गंगा यमुना एवं सरस्वती के संगम पर आयोजित किया जाता है जोति शास्तियों के अनुसार जब ब्रिश्पती कुम्ब राशी में और सूर्य मेश रासी में प्रवेश करता है तब कुम्ब मेले का आयोजिन प्रयाग में किया जाता है अन्य मानेते अनुसार मेश राशी के चक्र में ब्रिशपती एवं सुर्य और चंद्र के मकर राशी में प्रवेश करने पर अमस्या के दिन कुम्भ का पर्व प्रयाग में आयुजित किया जाता है एक अन्य गड़ना के अनुसार मकर राशी में सुरी का एवं भृष राशी में ब्रिष्पती का प्रवेश होने पर कुम्भ पर्व प्र्याग में आयुजित होता है नासिक के दिन ब्रिस्पति सुर्य एमम चंद्र के करक राशी में प्रवेस होने पर भी कुम्भ पर्व गोदावरी तड़ पर आयूजित होता है उजयरत सिंग राशी में ब्रिस्पति एमम मेश राशी में सुर्य का प्रवेस होने पर यह पर्व उजयन में होता है इसके अलावा का कार्थि का मौस्या के दिन सूर्य और चंद्र के साथ होने पर ब्रिश्पति के तुला राशी में प्रवेस होने पर मोक्ष दायक कुम्भ उज्यायन में आयोजित होता है कलश को कुम्भ कार्थ होता है घड़ा इस परव का संबन्ध समुन्ध्र मंधन के दौरान अंत में निकले अम्रिट्छे है दरसल कुम्भ परव को मनाने के पीछे की कुछ मानेता है चलिए आपको दिखाते हैं क्या है वो मानेता कुम्ब परवत क्यों मनाया जाता है देवता असुर जब अमरित कलश को एक दूसरे से छीन रहे थे तब उसकी कुछ बूदे धर्ती की तीन नदियों में गिरी थी जहां जब ये बूदे गिरी थी उस अस्तान पर तब कुम्ब का आयोजन होता है उन तीन नदियों के नाम है गंगा, गोदावरी और शिप्रा अमरित पर अधिकार को लेकर देवता और दानों के बीच लगतार 12 दिन तक युद्ध हुआ था जो मनुष्यों के 12 वर्ष के समान है अत एब कुम्ब भी 12 होते हैं उन में से चार कुम्ब प्रित्वी पर होते हैं और आज कुम्ब देव लोग में समुंद्र मंथन की कथा के अनुसार कुम्ब परवकार सीधा संबंद स्तारों से है अमरित कलस को स्वर्ग लोग तक ले जाने में जयन्त को 12 दिन लगे देवों का एक दिन मनुष्यों के एक वर्ष के बराबर है इसलिए तारों के क्रम के अनुसार हर बारहवे वर्ष कुम्ब परवभी नतीर थस्तानों पर आयुजित किया जाता है युद्य के दरान सुर्य चंद्र और शनियादी देवताओं ने कलश की रक्षा की थी अथा उस समय की वर्षमान राशियों पर रक्षा करने वाले चंद्र सुर्यादी ग्रह जबाते हैं तब कुम्ब का योग होता है और चारों पवित रस्तलों पर प्रतेक तीन वर्ष के अंत्राल पर क्रमानुसार कुम्ब मेले का आयुजिन किया जाता है अठात अम्रित की बुदेच हलकने के समय जिन राशियों में सूर्य चंद्रमा अम्रिस पती के स्थिती के विशिस्ट योग के अफसर रहते हैं वहां कुम्ब पर्व कायन राशियों में ग्रीहों के स्नयोग पर आयुजिन होता है इस अम्रित कलस की रक्षा में सूर्य का रड़ेली ग्रेहों की उन्विशस्ट स्थितियों में कुम्भ पर्वमनाने की परंपरा है। सदाशिवं भजाम्य हम, सदाशिवं भजाम्य हम, ओ नमशिवाया। बता दे कि अम्रित की बूदे चार जगह पर गिरी थी। गंगा, नदी प्रयाग में जो है और गोदावरी नदी नासिक, शिप्रा नदी उज्जयाग, सभी नदियों का संबंध गंगा से है। गोदावरी को गोमती गंगा के नाम से पुकारते हैं, शिप्रा नदी भी उत्रिक गंगा के नाम से जानते हैं, यहाँ पर गंगा गंगेश्वर की अराधना की जाती है। फिलाल के लिए सिर्फ इतना ही हमें दीज़ाद बने रहे हमारे साथ।